Hello friends, welcome back to YouTube channel Abhi pharmacy. So friend, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे dpharma versus bpharma के बारे में कि डी फार्मा और bpharma में क्या डिफरेंस होता है। बहुत से बच्चों का बहुत दिन से कमेंट आ रहा था कि डी फार्मा और bpharma में क्या अंतर होता है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट देखेंगे कि डी फार्मा क्या होता है और bpharma क्या होता है। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि डी फार्मा क्या होता है। तो डी फार्मा मतलब होता है डिप्लोमा इन फार्मेसी। तो डी फार्मा जो होता है वो हमारा एक डिप्लोमा कोर्स होता है, जो कि अगर उसकी हम लोग कोर्स ऑफ ड्यूरेशन की बात करते हैं जो कि दो साल का होता है। अगर हम लोग बात करें कि डी फार्मा करने के लिए आपको आ, क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, तो आप क्लास ट्वेल्थ में पीसीबी या फिर पीसीएम, यानी आप क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर मैथ्स से आपको क्लास ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए, यानी इंटरमीडिएट कंप्लीट होनी चाहिए। बहुत स्कूलों में क्या होता है कि बच्चे क्या करते हैं, बायोलॉजी प्लस मैथ भी लिए रहते हैं, तो आप इसमें कंफ्यूज मत होना। जो बच्चे बायोलॉजी और मैथ दोनों लिए रहते हैं वो भी ये बच्चे डिप्लोमा यानी डिप्लोमा इन फार्मेसी कर सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे बोथ भी लिखा हुआ है। आगे बात करते हैं कि इसमें मार्क्स की क्राइटेरिया क्या है एडमिशन लेने के लिए। तो कम से कम आपको fifty percent to fifty five percent marks आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए, क्योंकि अलग अलग यूनिवर्सिटी जो होती है कुछ वो फिफ्टी परसेंट पे मार्क्स कंसीडर करती है और कुछ fifty five percent marks consider करती है। तो आपको कम से कम फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो क्लास ट्वेल्थ में होने ही चाहिए। अगर इसकी एज की बात करते हैं तो आपको डी फार्मा में एडमिशन लेने के लिए मिनिमम एज सेवनटीन ईयर्स होनी चाहिए, यानी सत्रह साल होनी चाहिए। जब आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो आपको किस चीज़ का लाइसेंस मिलता है, तो आप एक केमिस्ट शॉप आराम से खोल सकते हो डी फार्मा करने के बाद। अगला जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पीसीआई के रूल्स के अकॉर्डिंग जो भी हमारे two thousand twenty two और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में जो बच्चे डी फार्मा में एडमिशन लेंगे, यानी दो हज़ार बाईस और तेईस में एडमिशन लेने वाले बच्चों को क्या देना होगा, यहाँ पे एग्जिट एग्ज़ाम देना होगा। वो जब अपना डी फॉर्म कंप्लीट कर लेंगे तो उनको एक एग्जिट एग्ज़ाम देना होगा। अगर वो एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं तभी उनको लाइसेंस मिलेगा, अदरवाइज उनको लाइसेंस नहीं मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं admission after five years of intermediate. ये बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है बच्चों को कि क्या हम लोग ट्वेल्थ के बाद पाँच साल के बाद डी फार्मा में एडमिशन ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते। तो ऐसा पीसीआई से एक सजेशन लिया गया था कि क्या ट्वेल्थ करने के बाद आप पाँच साल तक ही एडमिशन ले सकते हैं। तो ये सिर्फ बात कही गई थी, इस पर कोई भी अभी रूल्स या फिर नोटिस पब्लिश नहीं हुई है। आप कितना भी एज के हो, आप ट्वेल्थ के बाद कितने भी साल आपके हो गए हो, आप डी फार्मा में एडमिशन ले सकते हो। तो आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा आज की इस वीडियो को देखने के बाद। तो चलिए अब बात करते हैं कि बी फॉर्म क्या होता है। तो बी फॉर्म जो हमारा होता है वो होता है बैचलर ऑफ फार्मेसी। ये क्या होता है, एक बैचलर कोर्स होता है, यानी आप इसको जब कंप्लीट करते हो तो आपको ग्रेजुएशन की डिग्री मिल जाती है। अगर आप इसको हम कोर्स ऑफ ड्यूरेशन की बात करते हैं तो ये फोर इयर्स का होता है, यानी चार साल का होता है। और एडमिशन लेने के लिए आपको क्या होना चाहिए, तो सेम आपको डिप्लोमा की तरह ही होना चाहिए। आपका जो ट्वेल्थ है वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री या फिर मैथ होना चाहिए क्लास ट्वेल्थ में, ये कंपलसरी है। अगर ये नहीं है तो आप डी फार्मा या फिर बी फार्मा दोनों में एडमिशन नहीं ले सकते। नेक्स्ट बात करते हैं मार्क्स की, तो मार्क्स इसमें भी बिल्कुल वैसा ही है, आपको 50 टू 55% मार्क्स आपके ट्वेल्थ में होने ही चाहिए, तभी आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। एज की बात करते हैं तो इसमें भी आपको मिनिमम एज 70 ईयर्स होनी चाहिए। अगर इसके लाइसेंस की बात करते हैं कि आप बी फॉर्म करने के बाद आपको किस किस चीज़ का लाइसेंस मिलता है, तो आप केमिस्ट शॉप खोल सकते हो, आप ड्रग मैन्युफैक्चरिंग का लाइसेंस ले सकते हो, या फिर आप होलसेल मेडिसिन के लिए भी लाइसेंस ले सकते हो। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि बी फॉर्म क्या होता है और डी फॉर्म, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस होते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।